नमस्कार, स्वागत है आपका हमारे चैनल में। मैं रानी गुप्ता आपके साथ और बड़ी खबर आ रही है Uttar Pradesh से। आपको बता दें कि Uttar Pradesh में चाचा शिवपाल में जन्माष्टमी की शुभकामनाएं देने के लिए यदुवंशियों को एक ओपन लेटर लिखा और इसी के साथ ही उन्होंने सीधे तौर पर इशारों ही इशारों में akhilesh yadav को कंस बता दिया। आपको बता दें कि उन्होंने दरअसल इस लेटर में लिखा कि जब अपने पिता को छल कपट के द्वारा राजगद्दी से हटा दिया जाता है, पाप किया जाता है, तब इसका सृजन करने के लिए श्री कृष्ण जन्म लेते हैं। इसी के साथ ही उन्होंने यदुवंशियों का आह्वान किया है और इसको लेकर के अब जो राजनीतिक विशेषकर हैं वो यही कह रहे हैं कि ये सीधे तौर पर akhilesh yadav पर निशाना साधा गया है चाचा शिवपाल के द्वारा और उन्होंने akhilesh yadav को इशारों ही इशारों में कंस करार दे दिया है। आपको बता दें, लगातार देखने को मिल रहा है कि जो 2022 का विधानसभा चुनाव हुआ है Uttar Pradesh में, उसमें किस कदर सपा पार्टी को करारी हार मिली और इस हार के बाद से लगातार akhilesh yadav बौखलाए हुए नजर आ रहे हैं। कहीं वो इसका गुस्सा अपने चाचा शिवपाल यादव पर उतारते हुए नजर आ रहे हैं तो कभी ओम प्रकाश राजभर पर। और अब जहां shivpal yadav बड़े दिनों से इस बारे में कुछ भी बोलने से इनकार करते हुए नजर आए थे, तो अब उन्होंने इशारों ही इशारों में जो लेटर लिखा है इसको लेकर के लगातार चर्चाएं तेज हो चुकी है। आपको बता दें, देश भर में आज श्री krishna janmashtami की धूम है। इस बीच प्रगतिशील samajwadi party के अध्यक्ष shivpal yadav ने यदुवंशियों को एक लेटर लिखा हुआ है। पत्र में shivpal yadav ने गीता का उल्लेख करते हुए जन्माष्टमी की बधाई दी है। साथ ही एक बड़ा संदेश भी उन्होंने दिया है। शिवपाल ने जो कुछ भी पत्र में लिखा है उसे चाचा भतीजे के बीच का द्वंद्व भी कहा जा रहा है। हालांकि शिवपाल ने पत्र में किसी के नाम का जिक्र नहीं किया है, लेकिन राजनीतिक जानकार इसके मायने जरूर निकाल रहे हैं। आइए आगे हम इन्हीं मायनों के बारे में आपको बताते हैं। दरअसल shivpal yadav ने ये लेटर ययाति सुत यदुवंशियों को लिखा है। लेटर में शिवपाल ने लिखा है, समाज में जब कोई कंस अपने पूज्य पिता को छल बल से अपमानित कर पद से हटाकर अवैध तरीके से खुद को स्थापित करता है, तो धर्म की रक्षा के लिए मां यशोदा के लाल ग्वालों के सखा योगेश्वर श्री कृष्ण अवश्य अवतार लेते हैं। अपने योग माया से अत्याचारियों को दंड देकर धर्म की स्थापना करते हैं। shivpal yadav ने आगे गीता के एक श्लोक यदा यदा हि धर्मस्य ग्लानिर्भवति भारत अभ्युत्थानम अधर्मस्य तदात्मनां सृजाम्यहम का भी जिक्र कर किया है।
गीता के इस श्लोक के बाद शिवपाल लिखते हैं, प्रगतिशील samajwadi party लोहिया भी ईश्वर द्वारा रचित विराट नियति और विधान का परिणाम है। शिवपाल ने इस लेटर में कंस और उसके द्वारा पिता का पद छीनने के जिक्र को samajwadi party में हुए बदलाव से जोड़कर देखा जा रहा है। इस लेटर के पीछे का मकसद तो शिवपाल खुद बेहतर जानते होंगे, लेकिन लेटर लिखने के क्या मायने हैं ये हम आपको समझाने की कोशिश करते हैं। शिवपाल यादव ने चिट्ठी में जो दो बड़ी बातें लिखी हैं उसको लेकर ही अटकलें लगाई जा रही है। पहला ये कि क्या ये akhilesh yadav पर निशाना है। बता दें 2017 विधानसभा चुनाव के बाद ही akhilesh yadav और शिवपाल यादव के बीच सियासी रिश्तों में दरार पड़ गई थी। बीच-बीच में दोनों के बीच खटास की चर्चा बनी रही। 2022 विधानसभा चुनाव के बाद चाचा भतीजे का रिश्ता और तल्ख तब हो गया जब samajwadi party ने पत्र जारी कर कहा था कि शिवपाल पूरी तरीके से स्वतंत्र हैं, वो किसी भी पार्टी में जा सकते हैं। इस पर शिवपाल ने कहा था कि वैसे तो वो स्वतंत्र थे, लेकिन samajwadi party द्वारा पत्र जारी कर मुझे औपचारिक स्वतंत्रता देने हेतु बहुत बहुत धन्यवाद। इसके बाद शिवपाल यादव अपनी पार्टी को दोबारा से खड़े करने में जुटे हुए हैं और उनका ये बयान उसी से जोड़कर देखा जा रहा है। आपको बता दें, राष्ट्रपति चुनाव के दौरान देखने को मिला था कि जब राष्ट्रपति पद की उम्मीदवार रही द्रौपदी मुर्मू आई थी Uttar Pradesh में अपना प्रचार करने के लिए, तब उन्होंने Yogi adityanath के आवास लोक भवन में डिनर पार्टी का आयोजन किया गया था और इस दौरान चाचा शिवपाल यादव भी वहां पहुंचे थे और उन्होंने ये पहले ही कहा था कि जिस पार्टी ने मुझे, जो पार्टी मुझे बुलावा भेजेगी और वोट मांगेगी मैं उसको जरूर वोट दूंगा। इसके बाद देखने को मिला था कि उन्होंने एनडीए की उम्मीदवार द्रौपदी मुर्मू के समर्थन में वोट किया था, जिसके बाद द्रौपदी मुर्मू की जीत भी देखने को मिली और फिलहाल वो भारत की राष्ट्रपति हैं। और इस बात को लेकर के akhilesh yadav काफी बौखला गए थे, जिसके बाद एक लेटर जारी किया गया था। इसमें ओम प्रकाश राजभर और शिवपाल यादव दोनों को ही पार्टी से बाहर जाने का रास्ता दिखाया गया। कहा गया कि आप दोनों पूरी तरीके से स्वतंत्र हैं, जिसके बाद अब शिवपाल यादव अपनी पार्टी को मजबूत करने में लगे हुए हैं। दूसरा ये माना जा रहा है कि क्या शिवपाल इशारों इशारों में अखिलेश को कंस बता रहे हैं। आपको बता दें, samajwadi party की सियासत को समझने वाले सियासी जानकार इसे शिवपाल पर अखिलेश का तंज मार रहे हैं। शिवपाल ने जिस तरह कंस का जिक्र किया है, वैसे ही घटना samajwadi party में हो चुकी है। आपको बता दें, साल 2016-17 में जब samajwadi party के अंदर विवाद बढ़ा था, तब akhilesh yadav ने अपने पिता मुलायम सिंह यादव को राष्ट्रीय अध्यक्ष के पद से हटाकर खुद samajwadi party के राष्ट्रीय अध्यक्ष बन गए थे।
कहा यह भी जा रहा है कि पत्र में शिवपाल ने इशारों इशारों में ही उसी घटना का जिक्र कृष्ण के जीवन के आधार पर किया है। हालांकि सच केवल शिवपाल ही बता सकते हैं। Shivpal Singh Yadav ने अपने पत्र में यदुवंशियों का आह्वान करते हुए लिखा कि आप सभी इस धरती पर धर्म रक्षक कृष्ण के ध्वजवाहक हैं। आप वीर और कृष्ण के विराट व्यक्तित्व की प्रतिछाया है। ऐसे में धर्म की रक्षा में आपका दायित्व बेहद महत्वपूर्ण है। आपको बता दें, दरअसल ये विवाद 2016 में शुरू हुआ, जब पहली बार 2 जून साल 2016 में मुख्तार अंसारी की पार्टी कौमी एकता दल के विलय के सवाल पर तत्कालीन CM अखिलेश ने मुलायम के करीबी बलराम यादव को पार्टी से बाहर निकाल दिया था। इसके बाद 15 अगस्त को सपा के तत्कालीन मुखिया मुलायम सिंह यादव ने akhilesh yadav को चेतावनी देते हुए ये कहा था कि शिवपाल ने अगर इस्तीफा दे दिया तो ये पार्टी टूट जाएगी। आपको बता दें, वहीं 20 सितंबर 2016 को शिवपाल ने अखिलेश के साथ युवा समर्थकों को पार्टी से निकाला। इसमें तीन एमएलसी भी शामिल थे। मुलायम ने सपा से राम गोपाल को बाहर कर दिया था। साथ ही ये भी चीजें सामने आई जब जब चाचा भतीजे में नरमी की खबरें भी देखने को मिली, ऐसी भी तस्वीरें सामने आई। आपको बता दें, 4 मार्च 2020 दिल्ली से लखनऊ के लिए उड़ान भरने वाले विमान में चाचा भतीजे की मुलाकात हुई थी। सीटें तो अलग-अलग थी, मगर दोनों साथ बैठकर लखनऊ पहुंचे। कुछ दिन बाद ही होली थी। दो दिन सैफई में परिवार के सभी लोग जुटे थे। शिवपाल भी मंच पर पहुंचे थे। अखिलेश ने उनके पैर भी छुए थे। वहीं इसके बाद से लगातार शिवपाल अखिलेश के प्रति नरम दिखाई दिए थे। उन्होंने यहां तक कहा कि भाजपा को हराने के लिए सभी विचारधाराओं के लोगों को एक होना अत्यंत आवश्यक है। मुझे कुछ नहीं चाहिए, मुझे मुख्यमंत्री नहीं बनना। शिवपाल ने कहा था कि वो पार्टी का सपा में विलय करने को भी तैयार है। इसी के साथ ही आपको बता दें, कुछ साल पहले एक मौका आया जब सपा की तरफ से शिवपाल की विधानसभा सदस्यता रद्द कराने के लिए याचिका दायर की गई। 29 मई 2020 में अखिलेश ने इस याचिका को वापस करवा दिया था और इसके पीछे भी सपा संस्थापक मुलायम सिंह यादव की। आपको बता दें, वही मुलायम ने 12 अक्टूबर 2021 को अखिलेश और शिवपाल की रथ यात्राओं के निकलने के ठीक दो दिन पहले ही दिल्ली में दोनों को आगामी चुनाव में साथ लड़ने का फरमान सुना दिया। इसके बाद 2 नवंबर 2021 को एटा में सामाजिक परिवर्तन यात्रा के दौरान शिवपाल ने कहा कि वे सपा में विलय को तैयार हैं और इसके बाद देखने को मिला कि कैसे 2022 में करारी हार हुई। उसके बाद akhilesh yadav की बौखलाहट साफ-साफ देखने को मिली और एक बार फिर से वो अपने चाचा shivpal yadav को अपमानित करते हुए नजर आए। और अब जहां उन्होंने पूरी तरीके से एक लेटर जारी किया और कहा कि शिवपाल यादव पूरी तरीके से स्वतंत्र है, वो जहां जाना चाहें वो जा सकते हैं। जिसके बाद अब शिवपाल यादव अपनी पार्टी यानी कि प्रगतिशील samajwadi party को खड़े करते हुए दिखाई दे रहे हैं। आपकी इस खबर पर क्या राय है हमारे कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं। आगे की और भी अपडेट के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।